नमस्कार मित्रों, मैं हूं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 NEWS। सबसे पहले आप सभी दर्शकों को TV20 NEWS परिवार की तरफ से महाशिवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। और अब एक नजर आज की खबरों की तरफ।
AZAMGARH के अतरौलिया से खबर है, जहां प्राचीन कैलेश्वर धाम मंदिर पर भक्तों की भीड़ उमड़ी। हर हर महादेव के नारे संग स्वयंभू शिवलिंग पर जल चढ़ाया गया। बता दें कि द्वापर युगीन कैलेश्वर धाम मंदिर पर महाशिवरात्रि के अवसर पर भारी भीड़ उमड़ी, जहां सुबह से ही लोगों का पहुंचने का तांता लगा रहा। पूरा कैलेश्वर धाम मंदिर परिसर हर हर महादेव के नारों से गूंज उठा। सुबह से ही श्रद्धालुओं के लिए मंदिर का कपाट खोल दिया गया, जहां लोग पहुंचकर स्वयंभू शिवलिंग पर जलाभिषेक किए। नगर पंचायत से सटे हुए कैलेश्वर धाम पर पहुंचने के लिए लोगों का तांता लगा रहा। मंगलवार बंदी होने के कारण पूरे रास्ते में कहीं भी श्रद्धालुओं की कमी नहीं दिखाई दी। इस प्राचीन मंदिर पर वर्षों से लोग आते हैं, खासकर महाशिवरात्रि के अवसर पर लोग पहुंचकर जलाभिषेक करते हैं। वहीं महिलाएं तथा लड़कियां भी काफ़ी संख्या में पहुंचकर भगवान शिव का जलाभिषेक करती हैं, जहां लोग मेले का भी लुत्फ उठाते हैं। मंदिर की मान्यता है कि यह मंदिर द्वापर युग का बना है, जहां गुरु शिष्य परंपरा को जीवंत रखते हुए आज तक यह परंपरा चली आ रही है। वर्तमान समय में पंद्रहवें शिष्य के रूप में बाबा दिलीप दास जी महाराज मंदिर के पुजारी हैं। वहीं यह भी मान्यता है कि द्वापर युग का बरगद का पेड़ आज भी उसी तरह है तथा वट वृक्ष को ही लोग शिव मानते हुए आराधना करते चले आ रहे हैं। वहीं बगल ही स्थित जमीन से निकला हुआ शिवलिंग है, जिस पर लोग पहुंचकर जलाभिषेक चढ़ाते हैं। तो एक कांवड़ यात्रा के दौरान भी लोग जलाभिषेक चढ़ाते हैं। आइए सुनाते हैं कि बाबा दिलीप दास जी महाराज मंदिर के पुजारी और श्रद्धालु जितेंद्र सोनी ने क्या कुछ कहा।
वाला हूँ, यहाँ का निवासी हूँ, पुजारी हूँ और यहाँ रह करके सेवा पूजा अर्चना भगवान जी का करता हूँ।
ये कैलेश्वर धाम की कुछ मान्यताएं हैं कि स्वभूमि है, पेड़ बहुत पुराने हैं, इसके बारे में बता दीजिए थोड़ा सा।
जी हाँ, यहाँ पर जो बरगद का पेड़ है जिसके नीचे शिव जी का शिवालय है, वह बरगद द्वापर युगीन है और ये बहुत पुराना है, द्वापर से भी बहुत पहले कहा जाता है, लेकिन हम लोग द्वापर मान के चलते हैं। और यहाँ पर शिव जी का स्वयंभू, ये यानी स्वयं शिव जी स्वयं ज़मीन से निकले हुए हैं, इसलिए यहाँ पर कांवरिया का भी जल चढ़ता है। और आज के आज के दिन, आज महाशिवरात्रि का पर्व है, लोग हज़ारों की संख्या में आ रहे हैं और शिव जी को जल चढ़ा रहे हैं।
कितने बजे से सर जल चलना स्टार्ट हो गया है लगभग
यहाँ पर तो चार बजे से लोगों का आना जाना शुरू हो गया है। जी अरे अब रहेगा दो बजे तक रहेगा।
और कब तक रहेगा?
इसके बाद जब भीड़ समाप्त हो जाएगी तो यहाँ पर रुद्राभिषेक करने वाले की संख्या ज़्यादा बढ़ जाएगी। रात भर रुद्राभिषेक चलेगा यहाँ पे। जी
एक मानता ये भी है कि यहाँ पे तपस्या भी किए हैं सब लोग, इसे इसी भूमि में नीचे तपस्या किए हैं, उसके बारे में थोड़ा बता दीजिए।
जी जी यहाँ पर जो हमारे गुरु जी हैं श्री कांत दास जी महाराज, ये आजीवन यहाँ रह कर के तपस्या किए हैं और तपस्या करते हुए और इनके पास कुछ आध्यात्मिक शक्तियाँ भी हैं और वे अपनी शक्तियों का उपयोग केवल सबका भलाई, सबका कल्याण करने के लिए करते हैं और सबका उद्धार हो, सभी लोग परमात्मा की तरफ अग्रसर हों, ऐसा उनका प्रेरणा रहता, सबका हित हो।
इस धाम का पूरा नाम क्या है?
इस धाम का पूरा नाम श्री कैलेश्वर नाथ धाम, कैली, चिश्तीपुर, अतरौलिया, AZAMGARH है। जी
और यहाँ की कोई ऐसी मानता है कि जो लोगों को जागरूक करती हो?
जी, ऐसा है, यहाँ पर जो शिव जी हैं, शिव जी का मंदिर पहले बन रहा था, लेकिन उस समय यहाँ के श्रद्धालु लोगों ने देखा जब मंदिर बनाकर खड़ा किया तो मंदिर स्वतः अपने आप गिर गया। तो यहाँ पर जो महंत थे, हमारे गुरु जी के जो पहले थे श्री जगत दास जी महाराज, तो उन्होंने उन्होंने सबसे कहा कि ऐसा है, आप लोग शिव जी का मंदिर ना बनाइए, क्योंकि शिव जी का मंदिर स्वयं बरगद ही होता है, ये स्वयं उनका मंदिर है ही, इसलिए इनके मंदिर की ज़रूरत नहीं होती है।
जैसे शिवलिंग के बारे में भी मानता निकले कि भू से सौ सौ निकले हुए, अपने मन से निकले हुए हैं, इसके बारे में थोड़ा बता दीजिए।
इसलिए जी जी जी। यहाँ पर स्वयंभू से ही अब स्वतः निकले हैं। और इसके बाद जब किसी को पता नहीं था तो जंगल में जैसे संतों का जो स्वभाव होता है विचरण करना, तो जंगल में विचरते हैं, ये सब जंगल था पहले, तो यहाँ विचरण करते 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 इस लोग आए और देखे शिव जी का स्वयं भू निकला हुआ स्थान है, तो यहाँ पर रहकर तपस्या करने लगे करने लगे।
महाराज जी, एक मानता भी नहीं बन रही है कि शिव अपना परिचय दीजिए, आप कहाँ के निवासी हैं, क्या नाम है आपका?
मैं जितेंद्र कुमार स्वर्णकार अतरौलिया नगर पंचायत का निवासी हूँ।
हम यहाँ देख रहे हैं कि कई सालों से आप यहाँ के भक्त हैं, शिवलिंग पूजा करते हैं।
जी।
आज महाशिवरात्रि में आप आए हैं, क्या मानता है यहाँ की और कितने लोग लगभग जल चढ़ा चुके हैं, इसके बारे में बताइए।
ये स्वयं भू स्फटिक स्वयं शिवलिंग है शंकर जी का और यहाँ प्रातः चार बजे से ही जल चढ़ाने का कार्य निरंतर चल रहा है और देख रहे होंगे कि भीड़ बढ़ती ही जा रही है। और ऐसी मान ऐसी मान्यता है कि जो भी यहाँ कोई अपने मन में मुराद लेके आता है तो खाली हाथ नहीं जाता है।
आप कई वर्षों से यहाँ पे आ रहे हैं, ऐसा आपको क्या आपको क्या लगा और लगा कि आप यहाँ पे 25 वर्षों से आ रहे हैं, उसके बारे में थोड़ा बताइए, आपको क्या लगा?
जी, लगभग पच्चीस वर्षों से। ये ऊर्जान्वित स्थान है। शंकर यहाँ आने के बाद शांति मिलती है और जो भी जिसके मन में इच्छा होती है वो उसकी प्राप्ति होती है। और विशेष तौर पे तो शांति इतनी मिलती है कि जैसे लगता है कहाँ आ गए हम।
इस मंदिर की कोई और मानता है जो प्रसिद्ध है एकदम क्षेत्र में?
पौराणिक मान्यता है कैलेश्वर धाम के नाम से जाने जाते हैं। यहाँ गुरु शिष्य परंपरा के तहत संत लोग रहते हैं और ये लगभग पंद्रहवें गुरु हैं इस समय जो श्रीकांत दास जी महाराज हैं और उनके शिष्य दिलीप दास जी हैं। तो एक तो यही है कि यहाँ ये तपोस्थली है, ध्यान साधना तपस्या की स्थान है, न कि यहाँ दिखावा का कोई हो। ये
ये हर हर साल के प्रति यहाँ मेला लगता है महाशिवरात्रि में और बहुत भीड़ लगती है।
जी।
लगभग आपके अंदाज से कितने लोग, लगभग कितने लोग आते होंगे?
अब अनुमान तो नहीं हो पाता है क्योंकि बहुत भीड़ आती है और गिनने में नहीं आ पाता, लेकिन फिर भी हमको लग रहा है कि दस से पंद्रह हज़ार लोग तो भीड़ दर्शन कर ही लेते होंगे।
ठीक है।